अगर आपको Oneplus Nord purchase करना है इंडिया में तो आप कैसे परचेस कर सकते हैं कम प्राइस में। इसमें EMI ऑप्शंस भी अवेलेबल है, प्लस आप कम से कम प्राइस में कैसे परचेस कर सकते हैं, और ये भी बताऊंगा कि आप इसे ऑफलाइन कैसे परचेस कर सकते हैं कोई से भी मोबाइल शॉप से। तो अगर आपको जानना है कैसे करना है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम Aashirwad Gopal. तो सबसे पहले बात करते हैं, अगर आपको Oneplus Nord purchase करना है ऑनलाइन तो पहला तो आप मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप Oneplus से परचेस मत करिए, डायरेक्ट आप इसे Amazon से परचेस करिए। अब आपको Amazon से कैसे परचेस करना है तो इसके लिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। आपको मैं एक लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, सिंपल आपको उस लिंक को क्लिक करना है, Best Price करके वो लिंक होगा, सिंपल उसे क्लिक करिए और आप इस तरीके के पेज में आ जाएंगे। इसमें आप देखेंगे आपको हर तरीके का Oneplus अवेलेबल है। आप इसे ओपन करके देखिए, फॉर एग्जांपल ये वाला मैं ओपन कर लेता हूँ ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ वाला। तो वेट अ मिनट, तो ये कुछ इस तरीके का है। और आप देखिए तो इसमें सबसे अच्छी बात, डेफिनेटली अगर आप Oneplus खरीदने वाले हैं तो आपके पास कोई पुराना फ़ोन होगा, आप इसमें एक्सचेंज करा सकते हैं। इसमें आपको ये काफ़ी कम प्राइस में मिलेगा। EMI ऑप्शन भी बताऊंगा, वीडियो पे बने रहिए। प्लस अगर आप एक्सचेंज कराते हैं अपने फ़ोन को तो काफ़ी कम प्राइस में मिलेगा। और जहाँ तक बात करूँ इसमें क्या क्या पॉलिसी है, अगर आप इसे H D F C bank credit card या फिर डेबिट कार्ड से परचेस करते हैं तो आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक का डिस्काउंट मिलेगा। यानी वो जो डिस्काउंट है वो इंस्टेंट डिस्काउंट रहेगा और ओके फाइव थाउजेंड तक मिलेगा, अप टू है, याद रखिएगा। कंफर्म नहीं है कि फाइव थाउजेंड ही मिलेगा, लेकिन फाइव थाउजेंड के अंदर के आसपास ऐसे कुछ मिलेगा, आप देख लीजिएगा जब आप ऑर्डर करेंगे तो। अब बात करते हैं और क्या ऑफर है। नेक्स्ट जो ऑफर है वो Amazon पे, I C I bank credit card पे। काफ़ी लोगों के पास नहीं रहता तो ये उतना कुछ वर्थ it नहीं है। और अगर आप EMI में परचेस करते हैं तो आपको इसमें ऑफ मिल सकता है, तो इसमें आपको उतना ऑफ नहीं मिलेगा, ढाई सौ तीन सौ ऐसा ही कुछ कम होगा खाली, क्योंकि अगर आप इसमें Amazon का EMI ऑप्शन यूज़ करते हैं तो। अब बात करते हैं EMI ऑप्शन के ऊपर। ओके, सो अब बात करते हैं EMI ऑप्शन के ऊपर, EMI में इसमें क्या क्या डिस्काउंट है। तो अगर आप जैसे ही इसे EMI में परचेस करना चाहते हैं तो आपको आना है यहाँ पे, आपको सबसे पहले तो लिंक में क्लिक करके यहाँ पे आना है। उसके बाद EMI का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये देखिए, सिंपल इसे आपको क्लिक करना है और इसमें काफ़ी ज़्यादा एक Amazon पे लेटर है। और जैसे कि आपको पता है, अगर आप Amazon पे लेटर को यूज़ करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा टू फिफ्टी रुपीज़ तक का कैशबैक। ये देखिए लिखा है, यानी आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट बैक हो जाएगा, ऐसी कुछ है। आप एक बार इसे चेक कर लीजिएगा। आपका एलिजिबिलिटी चेक करना है तो यहाँ पे आके आप चेक कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। आप डेबिट कार्ड के थ्रू EMI भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा पे करना पड़ जाएगा। और ये कुछ कुछ बैंक में भी अवेलेबल है, जैसे कि H D F C, I C I, Axis bank, Kotak Mahindra bank और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और फेडरल बैंक, ये सब में अवेलेबल है और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ आप क्लिक करेंगे तो डेफिनेटली आप Website पर विजिट कर देंगे। तो अगर आप डेबिट कार्ड के थ्रू EMI लेना चाहते हो तो हाँ, आप डेफिनेटली ले सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा है। नेक्स्ट जो है नो कॉस्ट EMI. काफ़ी लोग प्रीफर करते हैं नो कॉस्ट EMI लेना, क्योंकि उसमें आगे से कोई इंटरेस्ट और आपको देना नहीं पड़ता। तो आप इसमें कैसे no cost EMI select करें, तो सिंपल आपको वापस EMI ऑप्शन पे आना है। उसके बाद यहाँ पे अदर EMI आने के बाद ये जो बटन है इसे आपको इनेबल कर देना है। शायद ये फ़ोन में नहीं दिखता, एक बार आप देख लीजिए। अगर नहीं दिखे तो आप क्रोम में जाके व्यू एज डेस्कटॉप साइट करेंगे तो डेफिनेटली आप इसमें इस पेज पर ऐसा विजिट कर लेंगे।
ओके, सो आप जैसे ही आएंगे इसे इनेबल करेंगे तो ये सिर्फ दो में अवेलेबल है। पहला तो Amazon का आईसीआई क्रेडिट कार्ड है, जो कि काफ़ी लोग इसे नहीं बनाए होंगे और काफ़ी लोगों के पास ये नहीं भी होगा। तो आपको क्या करना है, बजाज फाइनेंस का बना दीजिए, काफ़ी ईजिली और जल्दी बन जाता है। इसे आपको सिंपल बना लेना। और ये देखिए इसमें EMI प्लान भी अवेलेबल है नाइन थाउजेंड रुपीज़ में थ्री मंथ का, और no cost EMI, interest बिल्कुल भी नहीं लगेगा और उतना ही आपको पड़ेगा twenty seven thousand nine hundred ninety nine rupees. Okay, so आप नो कॉस्ट EMI में बजाज फाइनेंस से यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ आप बजाज फाइनेंस यूज़ करिए, क्योंकि बजाज फाइनेंस अगर आप एक बार कार्ड लेंगे तो और भी बाकी आप कुछ EMI में आगे परचेस करते हैं तो मतलब बजाज EMI का ऑप्शन उसके पास रहता ही है, इसलिए आप बजाज फाइनेंस ही लीजिए, Amazon पे आईसीआई क्रेडिट कार्ड मत लीजिए। लेना है तो बजाज फाइनेंस ही लीजिए, सीधा बोल रहा हूँ। ये हुआ EMI ऑप्शन। अगर आपको EMI ऑप्शन में लेना है तो डेफिनेटली आप ले सकते हैं इससे भी। इस तरीके से आप लो प्राइस में परचेस कर सकते हैं। पहला तो ये सब ऑफर को यूज़ करके, पहला ये बैंक ऑफर है, HDFC credit card आपके दोस्त के पास, किसी के भी फैमिली मेम्बर के साथ होगा तो डेफिनेटली आप उनके में कैश भेज के आप इससे ऑर्डर करेंगे तो आपको भी कैशबैक मिलेगा। वैसे आप ये Amazon पे भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। एलिजिबिलिटी कुछ कुछ है, आप आके यहाँ चेक कर लीजिएगा। बाकी कम प्राइस में तो आपको ये मिलेगा। अब बात करते हैं आप ऑफलाइन कैसे परचेस कर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन में ट्रस्ट नहीं है या फिर काफ़ी लोगों को नहीं रहता लेकिन उनको फ़ोन चाहिए Oneplus Nord, तो आपको क्या करना है, आपको कोई सा भी Mobile Shop के पास जाना है जो अच्छा खासा मोबाइल रखता हो, ऐसा नहीं कि छोटा मोटा फ़ोन रखता हो, जो एंड्रॉयड फ़ोन थोड़ा महंगा महंगा रखता हो, आपको उसके पास जाके बोलना है अगर Oneplus Nord है तो काफ़ी अच्छी बात है, और वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ ही ज़्यादा लेगा। अगर वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ से ज़्यादा ले रहा है तो आपको उसको कन्विंस करना है कि नहीं मैं नहीं लूँगा, आपको कम पड़ना पड़ेगा, भले ही फाइव हंड्रेड रुपीज़ लो और उससे ज़्यादा मत लो। क्यों? क्योंकि वो उतने प्राइस में ही ऑर्डर किया है और भी Amazon से ही ऑर्डर किया है ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ में, जैसे कि आप ये देख सकते हैं ट्वेंटी एट थाउजेंड का उतने ही में ऑर्डर किया है और फाइव हंड्रेड रुपीज़ वो एक्स्ट्रा मांग रहा है। ओके, उसमें उसकी कुछ मेहनत नहीं है, बस वो ऑर्डर किया है सही टाइम में और टाइम का फ़ायदा उठा के ऑर्डर कर लिया है और आप नहीं कर पाए तो उसी का वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ ले रहा है। लेकिन फाइव हंड्रेड रुपीज़ ले रहा है डेफिनेटली आप मान जाओ, क्योंकि आप कोई भी Mobile Shop में जाओगे तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ लेगा ही लेगा। ओके, अनलेस और अनटिल वो आपका फ्रेंड है तो कम लेगा या फिर लेगा ही नहीं वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ भी। ओके, तो आपको अगर कोई फाइव हंड्रेड रुपीज़ से ज़्यादा ले रहा है तो आपको उसे परचेस नहीं करना है, नहीं तो आपका उसमें ही घाटा है। और एक बात बता दूं, अगर उसके पास नहीं तो आपको क्या बोलना है, आप इसे ऑर्डर कर दीजिए, मैं five hundred rupees five hundred rupees आप एक्स्ट्रा ले लीजिएगा भले ही, और आप उसे मुझे ला के दे दो, ऐसे करके आपको बोलना है। तो आप ऑफलाइन मंगा सकते हो क्योंकि उन लोगों का जान पहचान रहता है, उन लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते रहते हैं। अगर आपको ट्रस्ट ना हो तो आप ऐसी ऑफलाइन करके भी आप मंगा सकते हो, रुपीज़ से ज़्यादा आपको देना ही नहीं है। ओके, बस ये बात को ध्यान में रखिए। बाकी आप इसे ऑफलाइन भी मंगा सकते हो इस तरीके से यूज़ करके। और अगर वो फिर भी ना माने तो आपको एक ट्रिक और यूज़ करना है जो कि मैं यूज़ करता हूँ, ये डेफिनेटली हर जगह काम आता है। आपको ये बोलना है कि अब सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ ही ज़्यादा लो, क्योंकि और भी इसे फैमिली मेम्बर में मेरे कोई लेने वाले हैं, तो आप ऐसा बोल के आप उससे फाइव हंड्रेड रुपीज़ में ले सकते हो अगर वो मान रहा है। इस हिसाब से आप दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है, उसको भी लगेगा कि हाँ और कोई आएगा। और आप ऐसे ही बोल सकते हो नेक्स्ट टाइम और मोबाइल खरीदना होगा तो आप ही के पास से खरीदूंगा, ऐसे करके आप बोलोगे तो आप उसके लिए एक हुक क्रिएट कर रहे हो ताकि वो आपके साथ बने रहे कि हाँ ट्रस्ट करे, चलो बाद में भी कस्टमर आएगा तो अपना ही फ़ायदा है, इससे ज़्यादा का शॉपिंग करेगा तो वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ में भी दे देगा। अगर आप ये सब चीज़ को यूज़ करोगे वर्ड को तो लोग काफ़ी जल्दी कन्विंस हो जाते हैं। प्लस आप ये चीज़ को यूज़ करके देखिए, डेफिनेटली वर्क करता है। तो अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देखें तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। अगर आपको और भी कुछ डाउट है किसी भी चीज़ के रिलेटेड तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैंने एक एक्सचेंज के ऊपर भी वीडियोस बनाया था, और जब भी आप एक्सचेंज करें फ्लिप जब भी एक्सचेंज करें फ्लिपकार्ट से एक्सचेंज मत करिए। अब मेरे को ये नहीं पता कि जो Oneplus Nord है वो फ्लिपकार्ट में अवेलेबल है कि नहीं है, लेकिन जब भी आप कुछ भी चीज़ एक्सचेंज करा के कुछ चीज़ खरीदते हैं तो आप फ्लिपकार्ट से मत खरीदिए, क्योंकि क्योंकि उसका एक्सचेंज सिस्टम नहीं पता क्यों कुछ भी छोटे मोटे रीज़न के लिए भी फ़ोन को रिजेक्ट कर लेता है। अब ऐसा थोड़ी ना कि उनको फ़ोन बिल्कुल नया मिलेगा तो भी वो रिजेक्ट कर देता है, नहीं पता ऐसा क्यों होता है। आप उसके ज़रिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप Amazon का एक्सचेंज सिस्टम यूज़ करिए, वो बहुत अच्छा है, इसलिए मैं आपको Amazon रिकमेंड किया। बाकी अगर आपको इस पेज पे आना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसमें पूरा डिटेल आपको Oneplus का मिल जाएगा, प्लस कौन कौन से अभी अवेलेबल है Oneplus के नॉर्ड फोन कौन कौन से रेंज में, वो सब आपको यहाँ दिख जाएंगे। तो इसमें आइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में Best Price करके। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कुछ डाउट है कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। Thanks for watching, I am Aashirwad Gopal and I am signing off. और भी वीडियोस देखो और INSTAGRAM में फॉलो कर लो।